अब देखो बच्चों नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ते हैं number of different types of relation, यानी कि एक सेट के ऊपर अलग अलग तरह के कितने रिलेशन बनते हैं वो मैं आपको सारी डिटेल बताता हूँ। लेट कर लो बच्चों, एक सेट ए है जिसमें कितने एलिमेंट है, मान लो एन एलिमेंट्स है। कितने एलिमेंट है बच्चों? एन एलिमेंट। जैसे मान लो ए सेट ये नेचुरल नंबर का सेट है one two three four up to N, और आपसे पूछा जाएगा number of relations, number of relations from A to A, या तो ये कहा जाएगा फ्रॉम ए टू ए, या ये कहा जाएगा बच्चों ऑन सेट ए, एक ही बात होती है, ठीक है। तो कौन से रिलेशन आपसे पूछेगा मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिलेशन मतलब कि टोटल रिलेशन पूछेगा, रिफ्लेक्सिव रिलेशन पूछेगा, हम सारी बात करते हैं, ठीक है। मैं सारे फॉर्मूले एक ही पेज पे लिख रहा हूँ, आप ये नोट कर लेना। टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस पूछेगा पहले, तो क्या पूछेगा बच्चों? टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस। फिर आपसे पूछेगा number of reflexive relations, number of reflexive relations. फिर आपसे पूछा जाएगा नंबर ऑफ सिमेट्रिक रिलेशंस, यानी कि ऐसे कितने रिलेशंस बनेंगे जो अपने आप में क्या होंगे, सिमेट्रिक होंगे। फिर पूछा जाएगा आपसे number of transitive relations, number of transitive relations. और लास्ट में बच्चों आपसे पूछा जाएगा नंबर ऑफ, एक और आप लिख लो, रिफ्लेक्सिव एंड सिमेट्रिक बोथ, यानी कि ऐसे रिलेशन जो रिफ्लेक्सिव भी हो और सिमेट्रिक भी हो, दोनों हो, वो कितने होंगे। और फिर लास्ट में बच्चों आप लिख लो नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशन, यानी कि ऐसे रिलेशन जो तीनों हो, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और transitive, number of equivalence relation. तो मैं सबके बारे में बताता हूँ, पहले आपको बताता हूँ मैं टोटल रिलेशंस कितने होंगे, टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस, क्योंकि ये तो आपको पहले से ही आना चाहिए। जैसे मान लो बच्चों ए सेट के अंदर आपके एन एलिमेंट है, तो बोलो दूसरे ए सेट में भी एन होंगे, तो जो ए क्रॉस ए होगा उसमें एलिमेंट कितने होंगे, एन और एन की मल्टीप्लाई करते हैं ना, एन इंटू एन यानी कि एन स्क्वायर। और अगर एक सेट में बच्चों एन स्क्वायर एलिमेंट है तो उसके कितने सबसेट बनते हैं, क्योंकि रिलेशन किसका सबसेट होता है बोलो, ए क्रॉस ए का ही तो सबसेट होता है रिलेशन, है ना। अगर रिलेशन ए सेट के ऊपर डिफाइन किया गया है तो रिलेशन क्या होता है, ए क्रॉस ए का सबसेट, और ए क्रॉस ए के कितने सबसेट बनेंगे, how many subsets, how many subsets A cross A के। आप कहोगे सर ए क्रॉस ए में जितने एलिमेंट है उसको टू की पावर कर दो, जैसे एक सेट में तीन एलिमेंट होते हैं तो उसके कितने सबसेट होते हैं, टू रेज टू थ्री। एक सेट में पांच एलिमेंट होते हैं तो उसके कितने सबसेट होते हैं, टू रेज टू फाइव। अब इस सेट में एन स्क्वायर एलिमेंट है तो टू रेज टू कितना हो जाएगा आपका, एन स्क्वायर हो जाएगा। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देके समझाता हूँ, मान लो एक सेट ए में तीन एलिमेंट है, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा number of relations, total number of relations है ना, ऑन सेट ए कितने होंगे बच्चों, टू रेज टू पावर कर दो। अच्छा ये बताओ एन नंबर ऑफ ए क्रॉस ए कितना होगा फिर, थ्री इंटू थ्री यानी कि नाइन, तो ये कितना हो जाएगा बच्चों टू रेज टू नाइन यानी कि फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। तो बहुत अच्छे से बच्चे इसमें मिस्टेक कर देते हैं, वो कभी two raise to power three लिख देते हैं, कभी two raise to power six लिख देते हैं। आपको ऐसा नहीं करना, पहले इस ए सेट में जितने एलिमेंट है उसका क्या कर लेना, स्क्वायर कर लेना, फिर उसको टू की पावर के रूप में लिख देना, बस इतना याद रख लो। अब मैं यहाँ पे एक ही पेज पे सारे फॉर्मूले लिख देता हूँ। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ रिलेशन बच्चों कितना होगा, अभी मैंने बताया two raise to power n square. Reflexive relation, number of reflexive relation देखो two raise to power n square में से क्या माइनस कर दो, n. Number of reflexive relation बच्चों क्या होगा, n two raise to power n square में से क्या माइनस कर दो, एन माइनस कर दो। सिमेट्रिक रिलेशन निकालने हैं two raise to power n square में एन अब की बार क्या कर दो, प्लस और डिवाइड बाय क्या कर दो, टू, इसको टू से क्या कर दो, डिवाइड। ट्रांजिटिव रिलेशन निकालने का कोई फॉर्मूला नहीं होता, हम ये नहीं पता कर सकते कि एक सेट पे कितने रिलेशंस ऐसे हैं जो ट्रांजिटिव है। रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक दोनों निकाल सकते हैं। टू रेज टू पावर, देखो सिमेट्रिक में क्या था, n square plus n by two, इसमें n square minus n by two हो जाएगा बस, ठीक है, याद रखने का आसान तरीका है, ये इंपॉर्टेंट है। इक्विवेलेंस रिलेशन निकालने का डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं है, इसका मैं आपको समझाऊंगा बेल्स ट्रायंगल की मदद से। ये बेल्स ट्रायंगल क्या होती है अभी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे लिखो आप बेल्स ट्रायंगल, और इसके ऊपर पेपर में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि एक सेट ए के ऊपर कितने इक्विवेलेंस रिलेशन बनेंगे। तो ये बेल्स ट्रायंगल क्या होती है देखो, आप है ना वन से लिखना स्टार्ट कर दो, आप यहाँ पे क्या लिख दो पहले वन, फिर इसके नीचे क्या लिख दो बच्चों, एक बार और वन लिख दो। अब इन वन और वन को ऐड कर दो, इन वन और वन को ऐड कर दो और इसके आगे लिख दो बच्चों, कितना हो गया टू। अब बस ये प्रोसीजर आपको पता लगे ना, आगे आसान है। अब आप क्या करोगे, जहां पे आपने खत्म किया है, टू पे खत्म किया है ना, इस टू से ही क्या करना है बच्चों, यहाँ पे स्टार्ट। मेरी बात ध्यान से सुनना, आपने टू पे खत्म किया है, टू से क्या करना है स्टार्ट। इन दो एलिमेंट को ऐड करते जाओ, वन और टू कितना हो गया थ्री, और जो आंसर है वो यहाँ लिख दो। समझ गए आप मेरी बात। फिर इन दोनों को ऐड कर दो, आंसर कितना है बोलो फाइव, वो इसके आगे लिख दो, ठीक है, बस एक आगे तक लिखना है। अब कहाँ पे खत्म किया आपने फाइव पे, तो स्टार्ट भी कहाँ से करोगे बोलो फाइव से। अब आप समझ गए क्या करूंगा मैं, इन दोनों एलिमेंट को ऐड करूंगा, है ना। फाइव और टू कितना हो गया बच्चों सेवन। अब क्या करने वाला हूँ बताओ, इन सेवन और थ्री को बच्चों क्या करेंगे ऐड, कितना आएगा टेन। अब क्या करेंगे, इस फाइव और टेन को क्या करेंगे ऐड, कितना आ गया बच्चों फिफ्टीन, ये हो गया। फिर यहाँ 15 पे ख़त्म किया, यहाँ क्या करो बच्चों 15 से स्टार्ट। अब आप समझ गए, मैं इन दोनों को ऐड करने वाला हूँ। 20, फिर इन दोनों को ऐड करेंगे 27, फिर इन दोनों को ऐड करेंगे 37, फिर इन दोनों को ऐड करेंगे 52। अब देखो आप तीन चार बार ऐसे टेबल बना लोगे ना, सब कुछ आपको पता लग जाएगा कि प्रोसेस क्या है इस टेबल को बनाने का। 52 पे ख़त्म किया, 52 से स्टार्ट करो, इनको बोलो 67, 67 में 20 ऐड करो 87, 87 में 27 ऐड करो 114, 114 में 37 ऐड करो 151, 151 में 52 ऐड करो 203। ऐसे बना लोगे। इस ट्रायंगल को क्या बोलते हैं, बेल्स ट्रायंगल, है ना। ट्रायंगल की शेप बन गई ना ये। अब इसका मतलब क्या है, इस वन का मतलब है बच्चों, अगर एक सेट ए है जिसमें सिर्फ एक ही एलिमेंट है तो उसमें आप नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशन कितने बना सकते हो, एक ही होगा, वन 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 है ना, वन वन वाला जो रिलेशन होगा। नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशंस कितने बनेंगे बच्चों, वन। अब इसका क्या मतलब है, अगर मान लो कोई सेट ए है जिसमें दो एलिमेंट है, कितने एलिमेंट है बच्चों, दो, तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशन कितने बनेंगे बच्चों जहां पे ये खत्म हुआ है, ठीक है ये। अब इस तीसरी लाइन का क्या मतलब है, अगर number of elements in A three है, ये थ्री कौन से वाले, वन टू थ्री, ऐसे ये टोटल काउंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशन बच्चों कितने होंगे जहां पे ये खत्म किया है आपने, कितने होंगे, फाइव। अगर मान लो किसी सेट में फोर एलिमेंट है तो उस पर कितने इक्विवेलेंस रिलेशन बनेंगे, नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशंस मैं आपको एग्जांपल देके बताऊंगा, अभी आपको समझ आ जाएगा, वो कितने बनेंगे, फिफ्टीन बनेंगे, ठीक है। इसी तरह से आप समझ गए, अगर number of elements in A five है तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशन उस सेट के ऊपर कितने बनेंगे बच्चों, फिफ्टी टू। ये मैंने आपको टेबल बना दी और समझा दिया कि इसका मतलब क्या है। अब मैं आपको है ना इसका एग्जाम्पल दे देता हूँ कि एक सेट में अगर तीन एलिमेंट होंगे तो उससे कितने इक्विवेलेंस रिलेशन बनते हैं। फॉर्मूला क्या कहता है, फाइव, मैं बना के दिखाता हूँ आपको। लेट कर लो, एक सेट ए है बच्चों, उसमें एलिमेंट कितने हैं, तीन है सिर्फ, तो इससे कितने इक्विवेलेंस रिलेशन बनने चाहिए, पांच। तो बोलो दूसरा सेट भी आपका वन टू थ्री होगा। आप क्या लिख लो, एक बार एक रो से लिखे, क्योंकि जो भी रिलेशन होगा वो इसी का सबसेट होगा ना। तो वन का पेयर वन के साथ बनाओ, वन का टू के साथ बनाओ और वन का थ्री के साथ। फिर ऐसे ही टू का वन के साथ बनाओ, टू का टू के साथ पेयर, टू का थ्री के साथ, फिर थ्री वन, थ्री टू और थ्री थ्री। बोलो ये लिख दिया। अब मैं आपसे ये बोलता हूँ कि आप ऐसे रिलेशन लिखो जो इक्विवेलेंस हो, और मैंने आपको याद करो पहले लेक्चर में बताया था कि सबसे छोटा जो इक्विवेलेंस रिलेशन होता है ना बच्चों, वो आइडेंटिटी रिलेशन होता है। मतलब कि ये तीन एलिमेंट तो आपको लिखने ही पड़ेंगे, वन वन, टू टू और थ्री थ्री, इनके बिना तो कोई रिलेशन इक्विवेलेंस बन ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि इससे क्या साबित होता है कि ये रिलेशन एक आइडेंटिटी रिलेशन है, रिफ्लेक्सिव है, ये सिमेट्रिक भी है, ये ट्रांजिटिव भी है। हो गया एक तो। अब जितने भी रिलेशन आप लिखोगे ना बच्चों, ये तीन एलिमेंट तो कंपलसरी है लिखने, इनके बिना तो रिलेशन रिफ्लेक्सिव ही नहीं बनेगा, ठीक है। तो इक्विवेलेंस कैसे बनेगा? ये तीन तो लिख दिए। अब मैं कहता हूँ एक वन टू और लिख दो, यहाँ पे क्या लिख दो आप, वन टू। अच्छा वन टू लिखा तो आपको टू वन भी लिखना पड़ेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर वन टू लिख दिया और टू वन आपने नहीं लिखा तो फिर बच्चों वो सिमेट्रिक नहीं होगा ना। बट हम चाहते हैं इक्विवेलेंस बनाना, मतलब सिमेट्रिक भी बनना चाहिए। अब तीसरा बोलो, one one two two three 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 लिखना ही पड़ेगा ना। इसको तो मैं सब में लिख ही देता हूँ क्योंकि इसके बिना तो बात बनने वाली है ही नहीं। ये लो, मैंने ये लिख दिया वन वन टू टू और थ्री थ्री। अब इसके अंदर देखो वन टू टू वन लिख दिया। अब मैं वन टू और टू वन तो लिख चुका ना, अब मैं टू थ्री और थ्री टू लिख देता हूँ इसमें, टू थ्री और थ्री टू। ये भी बच्चों रिलेशन कैसा है, इक्विवेलेंस रिलेशन है। अब कौन सा बच गया बोलो, एक और बच गया ना, थ्री वन बच गया और वन थ्री बच गया। यहाँ पे मैं वन थ्री और थ्री वन लिख देता हूँ, एक ये हो गया, चार हो गए। आप कहोगे जी पांचवा कौन सा, पांचवा बच्चों ये पूरा लिख दो ए क्रॉस ए, क्योंकि मैंने बोला था ना जो ए क्रॉस ए होता है बच्चों ये क्या होता है आपका लार्जेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन होता है जिसमें नौ के नौ एलिमेंट आएंगे, लार्जेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन होता है। और जो आइडेंटिटी रिलेशन होता है ये, ये बच्चों क्या होता है, स्मॉलेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन होता है ये। तो मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि एक सेट अगर ए है जिसमें तीन एलिमेंट है तो उस तीन एलिमेंट से आप कितने इक्विवेलेंस रिलेशन डिफाइन कर सकते हो, ये पांच कर सकते हो। और ये आपको बिल्कुल आसानी से मैंने यहाँ पे समझा दिया बेल्स ट्रायंगल से, ठीक है। अब मैं क्वेश्चन कराता हूँ, ये सारे फॉर्मूले आपको रिवाइज हो जाएंगे। ए सेट में चार एलिमेंट है तो नंबर ऑफ रिलेशंस बताओ ऑन सेट ए। मैंने सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका क्या बताया था, ये जितने एलिमेंट है उसका स्क्वायर किया करो, है ना। तो आंसर क्या आएगा अपना, इसको टू की पावर कर दो, two raise to power sixteen, क्योंकि इससे क्या है ना गलती होने के चांसेस जीरो हो जाएंगे आपके, गलती आप कर ही नहीं सकते। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, ये देखो, how many relations are there on a set S with nine distinct element. नौ अलग अलग एलिमेंट है, तो बच्चों मैंने क्या कहा था, नाइन का क्या कर दो स्क्वायर, तो नंबर ऑफ रिलेशंस कितने बनेंगे बताओ on set S, number of relations कितने बनेंगे बच्चों, टू की पावर कर दिया करो, है ना, two raise to power eighty one. इस क्वेश्चन में क्या कहता है, नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशन बताने हैं ऑन सेट ए, और नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं इसमें इलेवन। तो बच्चों number of element in A eleven है, तो आप फॉर्मूला बता दो मेरे को नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशन का, नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशन का बच्चों क्या फॉर्मूला होता था, two raise to power n square minus में एन, यानी कि two raise to power eleven का स्क्वायर माइनस में एन यानी कि इलेवन, तो two raise to power one hundred ten, two raise to power one hundred ten, इस क्वेश्चन का आंसर आ गया।
अब ये देखो नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशन बताने हैं और number of elements in A कितना है आपका? एट है। तो आप लिखो नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस, तो उसका फॉर्मूला बार बार फॉर्मूला लिखो, two raise to power n square minus n, n कितना है बच्चों? एट, तो एट का स्क्वायर माइनस एट, आंसर कितना आ गया? Two raise to power fifty six, option number A. इस क्वेश्चन में नंबर ऑफ सिमेट्रिक रिलेशन पूछ लिया और एक सेट में कितने एलिमेंट है? फिफ्टीन डिस्टिंक्ट एलिमेंट है। बताओ नंबर ऑफ ए अगर फिफ्टीन है तो नंबर ऑफ सिमेट्रिक रिलेशन का फॉर्मूला, सिमेट्रिक रिलेशन का फॉर्मूला जानते हो क्या? Number of symmetric relation two raise to power n square plus n by two, n square plus n by two करो, एन स्क्वायर बोलो कितना? टू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा प्लस एन और डिवाइड बाय क्या हो जाएगा बच्चों? टू हो जाएगा, ठीक है। तो टू फोर्टी, टू फोर्टी को टू से डिवाइड करोगे one twenty, two raise to power one twenty आ गया। Question number fifty one, number of relations which are reflexive and symmetric both, दोनों है और number of elements in A कितना है? फोर्टीन। तो याद करो number of relations which are reflexive and symmetric both, reflexive and symmetric both, उसका फॉर्मूला बताया था ना, जो सिमेट्रिक रिलेशन में करते हो एन स्क्वायर प्लस एन, यहाँ पे क्या करना है? N square minus n by two, n square, n कितना बच्चों? फोर्टीन, फोर्टीन का square minus fourteen divide by two, one ninety six में से फोर्टीन माइनस करोगे वन एटी टू को टू से डिवाइड करोगे नाइन्टी वन, तो two raise to power ninety one, option number B. ये देखो number of element in A दे रखे हैं और इन बी दे रखे हैं, number of relations from A to B, तो बच्चों अब की बार पहले ए क्रॉस बी में नंबर ऑफ एलिमेंट निकालो ना, एट इंटू टेन कितना आ गया? एट्टी, और किसी सेट में अगर एट्टी एलिमेंट है तो बच्चों इसके कितने सबसेट बनेंगे? टू रेस टू एट्टी, तो क्या हो गया आपका नंबर ऑफ रिलेशन का formula? Two raise to power eighty. बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। Question number fifty three, number of A दे रखा है, नंबर ऑफ बी दे रखा है, तो नंबर ऑफ रिलेशंस बताने, ये तो वही क्वेश्चन हो गया ना। तो आप क्या करोगे बच्चों, number of A cross B कितना हो गया? फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो अपना आंसर कितना आएगा बोलो? Two raise to power twelve, two raise to power twelve. Question number fifty four, how many equivalence relation, अब ध्यान करो इक्विवेलेंस रिलेशन कितने होंगे ऑन the set ए जिसमें एलिमेंट कितने हो बच्चों? फोर। तो बेल ट्रायंगल बनाओ इक्विवेलेंस के लिए, ऊपर क्या लिखो? वन, यहाँ पे भी क्या लिख दो? वन, इस वन और वन को ऐड करो कितना आ गया? टू, फिर इस वन और वन को ऐड करो टू, ये लिख दिया, नहीं सॉरी इस टू को जहाँ पे खत्म किया ना वो वहीं से स्टार्ट करना है, ठीक है, लिख दिया। फिर इस वन और वन को ऐड करो टू, इस टू और टू को ऐड करो बच्चों कितना आएगा, हमने कोई मिस्टेक, वन और वन को ऐड करके मैं टू क्यों लिख रहा हूँ, वन प्लस टू को ऐड करूँगा तो कितना आएगा? थ्री, फिर टू और थ्री को ऐड करूँगा कितना आएगा? फाइव। फाइव पे ख़त्म तो फाइव से शुरू, फोर, फाइव और टू सेवन, ये कितना? टेन, ये कितना? फिफ्टीन, तो फिफ्टीन आपके आंसर आएगा, ठीक है। तो मतलब दो तीन तो आप ना याद रखो कि एक सेट में अगर तीन एलिमेंट है तो इक्विवेलेंस रिलेशन बच्चों कितने होंगे? फाइव, और अगर फोर है तो कितने होंगे? फिफ्टीन, ताकि एग्जाम में आए तो आपको ये ट्रायंगल वगैरह बनाना ही ना पड़े। अब ये देखो इक्विवेलेंस रिलेशन आपको बताने हैं जिस सेट में तीन एलिमेंट हो, तो कितना आंसर आ जाएगा? फाइव आ जाएगा। How many elements are there in the smallest equivalence relation on set A? बच्चों ये कहता है कि अगर ए सेट में एट एलिमेंट है तो उसमें जो स्मॉलेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन होगा ना उसमें कितने एलिमेंट होंगे। देखो मैं आपको एग्जांपल देके बताता हूँ। लेट कर लो एक सेट है जिसमें एट एलिमेंट है, वन टू थ्री फोर कुछ भी मान लो, फाइव सिक्स सेवन एट, तो आप बताओ स्मॉलेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन कौन सा होता था? स्मॉलेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन वो कौन सा होता था बच्चों? आइडेंटिटी रिलेशन होता था ना। और आइडेंटिटी रिलेशन आप डिफाइन कर सकते हो क्या, क्या होता है? अगर इस ए में वन है तो यहाँ पे बच्चों क्या होगा? वन वन, टू है तो टू टू, थ्री है तो थ्री थ्री, फोर है तो फोर फोर, फाइव है तो फाइव फाइव, सिक्स है तो सिक्स सिक्स, सेवन है सेवन सेवन, एट है ए में तो एट एट are में होगा। तो बच्चों ये होता है आइडेंटिटी रिलेशन, और ये सबसे छोटा ऐसा रिलेशन है जो इक्विवेलेंस होगा। तो कितने एलिमेंट है बताओ इसमें? एट एलिमेंट्स है ना। कितने एलिमेंट्स है बच्चों? एट। तो स्मॉलेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन में कितने एलिमेंट होंगे? जितने ए में है उतने ही, ठीक है, कोई रटना नहीं है। अच्छा इसमें मैं आपको एक साथ और करवा देता हूँ। लार्जेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन बोलो, लार्जेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन वो क्या होता है? ए क्रॉस ए है ना, जो यूनिवर्सल रिलेशन होता है बच्चों वो होता है। अच्छा आप बता सकते हो number of A cross A कितना होता है? एट इंटू एट, यानी कि इसका स्क्वायर कर दो सिक्सटी फोर। तो अगर आपसे पूछा जाता number of elements, number of elements in largest equivalence relation, largest equivalence relation, तो आप एट इंटू एट कर दिया करो सिक्सटी फोर। और स्मॉलेस्ट पूछे तो जितना ये नंबर है उतने ही आंसर आ जाएगा आपका, रटना है ही नहीं आपको। अब देखो क्या पूछा है, लार्जेस्ट इक्विवेलेंस रिलेशन में कितने एलिमेंट होंगे बच्चों? थ्री है तो कितना हो जाएगा? थ्री थ्री इंटू थ्री यानी कि नाइन। ये हो गया आपका क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, let A is a finite set with seven elements, यानी कि नंबर ऑफ ए कितना है बच्चों? Seven. How many elements are there in the largest equivalence relation? तो कितने होंगे बच्चों? Seven into seven forty nine, ये फोर्टी नाइन आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन में number of A cross B दे रखा है और ए सेट दे रखा है, तो बोलो नंबर ऑफ बी कितना हुआ। देखो कंफ्यूज कर रखा है आपको, ए सेट में कितने एलिमेंट है बोलो आप, नंबर ऑफ़ ए कितने टू है ना? और ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट है बच्चों? सिक्स है। Number of A cross B होता क्या है? Number of A into number of B होता है बच्चों। तो ये सिक्स है और इसमें अगर दो एलिमेंट है तो आप ओरली नहीं बता दोगे कि नंबर ऑफ़ बी कितना होगा बच्चों? थ्री, यानी कि ए सेट में अगर दो एलिमेंट होंगे तो बी सेट में कितने एलिमेंट रहे होंगे कि इन दोनों की मल्टीप्लाई करके आंसर सिक्स आया हो। बस इतना से तो क्वेश्चन पूछा है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, ये अच्छा क्वेश्चन है। इसमें कहता है 1024 एलिमेंट्स है बच्चों रिलेशन में, रिलेशन में एलिमेंट है, ध्यान रखना। और ए सेट ये है, बोलो नंबर ऑफ़ ए कितना है आपका? फाइव है। और बी सेट में कितने एलिमेंट है वो आपसे पूछा है। मैं कहता हूँ बी सेट में कितने एलिमेंट है बच्चों, मान लो एक्स एलिमेंट है, ठीक है। तो बोलो number of A cross B कितना होगा? फाइव एक्स होगा। अगर ए क्रॉस बी में फाइव एक्स एलिमेंट है तो टोटल नंबर ऑफ़ रिलेशन का क्या फॉर्मूला बताया था मैंने? टोटल नंबर ऑफ़ रिलेशंस, भैया आप टू की पावर कर दो जितने ए क्रॉस बी में एलिमेंट है, यही तो होता है। और क्वेश्चन में दे रखा है कि टोटल नंबर ऑफ़ रिलेशन है बच्चों 1024 और ये होता है टू की पावर टेन, तो two raise to power five x और यहाँ पे two raise to power ten, x कितना आ गया बोलो टू, यानी कि इसमें कितने एलिमेंट होंगे आपके? टू एलिमेंट होंगे, ठीक है। बिल्कुल आसान है। तो कहने का सिर्फ मतलब यही है कि ये फाइव है, यहाँ कितना लिखूं कि उसकी मल्टीप्लाई करके फाइव से जो आंसर आए उसको टू की पावर टेन करने, टू की पावर करने पे एक हज़ार चौबीस आ जाए, है ना। बहुत आसानी से आप सोच सकते हो, बट बेसिक तरीका आपको आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, ये कहता है ऑर्डर्ड पेयर दोनों इक्वल है। बच्चों ऑर्डर्ड पेयर इक्वल होते हैं ना, तो उसका मतलब क्या होता है कि उसका फर्स्ट फर्स्ट एलिमेंट आपस में इक्वल रख दो और सेकंड सेकंड एलिमेंट को आपस में इक्वल रख दो। ए और बी की वैल्यू निकाल लो, ये इसके इक्वल होना चाहिए, मतलब ए प्लस टू होना चाहिए फाइव, ए कितना होना चाहिए बोलो थ्री, और टू ए प्लस बी आपका कितना होना चाहिए फोर, और ए कितना है बोलो three plus B equal to four, तो बी कितना आ जाएगा बच्चों माइनस टू। तो ऑर्डर्ड पेयर आपसे ए बी पूछा है, ध्यान रखना पहले ए ही लिखोगे फिर बी ही लिखोगे, थ्री माइनस टू आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें क्या कहता है, number of elements in A दे रखा है आपको एम, और ए यहाँ बी लिख लो, यहाँ क्या लिख लो बच्चों बी लिख लो, एक एम है और एक क्या है बी है, इसमें एन एलिमेंट्स है, तो टोटल नंबर ऑफ रिलेशन बताओ, total number of non empty relation, बच्चों नॉन एम्प्टी पूछा है, ध्यान करना, फ्रॉम ए टू बी। तो ये बताओ आप पहले तो कि ए टू बी में कितने एलिमेंट होंगे, एम एन होंगे ना, अगर एम एन होंगे तो इससे टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस बता दो, total number of relations two raise to power M N, but in total जितने भी ये रिलेशन होते हैं ना बच्चों, इनमें एक रिलेशन ऐसा होता है जो क्या होता है एम्प्टी होता है। एक रिलेशन कैसा होता है एम्प्टी होता है, जैसे एम्प्टी सेट एक होता है फाइव, तो बताओ मेरे को number of non empty relation कितने होंगे, नॉन एम्प्टी रिलेशंस कितने हो गए बच्चों? इस टू की पावर एम एन में से यहाँ पे पूरे में से एक माइनस करना है। कई बच्चे ऐसे कर देते हैं बच्चों, ये थोड़े मतलब है। मैं कहता हूँ जितने भी टोटल रिलेशन आपने निकाले हैं ना, उस नंबर में से एक माइनस करना है, पावर में से थोड़े करना है। तो बच्चों ये आपके क्वेश्चन का आंसर आएगा two raise to M N minus में वन, ठीक है। एक ऑप्शन आपको हंड्रेड परसेंट पहला ही ऐसा देगा एग्जामिनर ऐसा, तो आप कंफ्यूज मत होना, ये इस क्वेश्चन का आंसर होने वाला है, ठीक है।